अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज मैं आपको बिल्कुल शादियों के स्टाइल का danedar chicken korma बनाना बताऊंगी। तो चलिए recipe बनाना स्टार्ट करते हैं। ये मैंने 750 ग्राम चिकन लिया है, इसको मैंने धोकर वॉश कर लिया है। और ये मैंने चार लार्ज साइज़ की प्याज ली हैं, इनको मैंने पहले से ही ऑयल में ब्राउन कर लिया है इस तरह से। और ये मैंने 100 ग्राम दही लिया है, इस दही और प्याज का मिलाकर हमें एक पेस्ट बनाना है। ये कुछ साबुत गरम मसाले हैं, एक इंच का दालचीनी का टुकड़ा, दो बड़ी इलायची, वन टीस्पून काली मिर्च, दो तेज़पात, ये थोड़ी सी दालचीनी और ये दगड़ फूल कहलाता है स्टार अनाइस, अगर आपके पास आसानी से मिल जाए तो आप ये भी ले लें। और चार पाँच लौंगें और तीन चार छोटी इलायची हैं। ये देखिए हमने मिक्सर में प्याज और दही का पेस्ट बना लिया है, ये सबसे हम एंड में डालेंगे। ये मैंने एक कप ऑयल लिया है, इसमें ही मैंने प्याज को फ्राई करा था। ये जो साबुत मसाले हैं ये सब हम इसके अंदर डाल देंगे और इसको एक मिनट के लिए इस तरह से हम सौते कर लेंगे। एक मिनट के बाद जब ये मसाले थोड़े तड़कने लगेंगे तो हम इसके अंदर ही जो हमारा चिकन है ये हम ऐड कर देंगे। इसको हम तेज़ फ्लेम पे, हाई फ्लेम पे एक से दो मिनट तक कलर चेंज होने तक भूनेंगे। अब ये मैंने दो टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है, ये मैं भर के इसमें डाल दूँगी। अदरक लहसुन का पेस्ट डालने में कभी भी आप कंजूसी ना करें, इससे बहुत ही ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है और इसका टेक्सचर भी अच्छा होता है। अब हम इसे एक मिनट के लिए इस तरह से भून लेंगे। अब मैं इसके अंदर दो tablespoon coriander powder add कर दूंगी और वन टेबल स्पून मैं इसके अंदर देगी मिर्च पाउडर ऐड करूंगी, इससे बहुत ही ज़्यादा अच्छा कलर भी आता है। हाफ टी स्पून मैं इसके अंदर टर्मरिक ऐड कर दूंगी और वन टीस्पून नमक। अब हम इसको एक बार फिर से भून लेंगे एक से दो मिनट के लिए इन मसालों को। देखिए कितना अच्छा कलर आया है देगी मिर्च का। थोड़ा सा मैं इसके अंदर पानी डालूंगी ताकि हमारा मसाला अच्छी तरह से भुन जाए। जो धनिया हमने इसके अंदर डाला है वो सब अच्छी तरह से पक जाए। तीन से चार मिनट भूनने के बाद मैं इसके अंदर एक कप पानी ऐड कर दूंगी। इसको हम इस तरह से हिला लेंगे और इसको हम कवर करके 10 से 15 मिनट के लिए इसको हम मीडियम फ्लेम पे पकने देंगे। 15 मिनट हो चुके हैं, देखिए हमारा चिकन गल गया है। अब मैं इसके अंदर वन tablespoon desiccated coconut मैंने लिया है, इसको मैंने थोड़ा सा तवे पे रोस्ट कर लिया है, इसका बहुत ही ज़्यादा अच्छा फ्लेवर आता है। इसको मैंने डाल दिया है और हम एक मिनट के लिए इसे फिर से भून लेंगे। ये जो दही में मैंने प्याज को पेस्ट बनाया था वो भी हम इसमें ऐड कर देंगे। फिर से इसको हम अच्छी तरह से मिला लेंगे। जब हमारा चिकन गल जाए तभी आप ये पेस्ट ऐड करें। बस थोड़ी सी चिकन के अंदर कसर होनी चाहिए, ज़्यादा भी चिकन ना गला हुआ हो।
इसको एक से दो मिनट पकने देंगे। ये हाफ़ टी स्पून मैंने इसके अंदर बस गरम मसाला ऐड कर दिया है। थोड़ा सा मैं इसके अंदर पानी ऐड कर रही हूँ क्योंकि मुझे थोड़ा सा ये गाढ़ा लग रहा है इसकी कंसिस्टेंसी मुझे। बस अब हम इसको ढक देंगे। दो मिनट के बाद मैं इसे फिर से चेक करूँगी। वन टीस्पून मैं इसके अंदर केवड़ा वाटर ऐड कर दूँगी। ये मैंने थोड़े से मखाने लिए हैं, अगर आपके पास अवेलेबल हों तो आप इनको थोड़ा सा वन टीस्पून ऑयल के अंदर मैंने इन्हें फ्राई कर लिया है और ये इसमें डाल दिया है। देखिए कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है, एकदम रॉयल हमारा ये कोरमा लग रहा है जैसे शादियों में मोस्टली हम खाते हैं। मखाने डालने से इसका और ज़्यादा रिच फ्लेवर हो जाता है। बस हम इसे एक मिनट और पकने देंगे और इसे ढक देंगे। देखिए हमारा chicken Korma बिल्कुल तैयार हो गया है। चलिए अब हम इसे सर्व करते हैं। कोई इसमें हमने ज़्यादा मसालों का यूज़ नहीं करा है, बहुत ही ज़्यादा सिंपल जो आपके घर में नॉर्मली तौर पे आपको मिल जाते हैं वही मसाले हमने इसमें डाले हैं, लेकिन जब आप इसे बनाएंगे तो इसका बहुत ज़्यादा अच्छा टेस्ट आएगा। बस लास्ट में मैंने इस पर दो हरी मिर्चें गार्निशिंग के लिए डाल दी हैं। हमारा chicken Korma बिल्कुल तैयार है। इस स्टाइल में फ्रेंड्स आप इसको ज़रूर बना के देखिएगा। देखिए कितना ज़्यादा दानेदार बना है ये। बहुत ही कम मसालों में और अच्छा कोरमा हमने तैयार कर लिया है। फ्रेंड्स अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। Thank you.